हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो कैसे हो आप सभी लोग? बच्चों उम्मीद करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई में पूरी तरीके से व्यस्त होंगे। मैं मनमोहित, आपका हिंदी अध्यापक, डाउटनट के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म पर सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं। तो प्यारे बच्चों, हम लोग नए अध्याय की तरफ बढ़ चुके हैं। आज हम नया अध्याय आरंभ करने जा रहे हैं। जी हाँ भाई, कक्षा 12 UP Board प्रगति के मानदंड। जी हाँ भाई, ये एक लेख है, सिद्धांत और नीति के संपादित अंश करेंगे, जिसके लेखक हैं पंडित दीनदयाल उपाध्याय। जी हाँ बच्चों, तो भाई हम अपने पाठ की शुरुआत करने जा रहे हैं। फटाफट से आ जाइए, पेन और कॉपी के साथ बैठिए, क्योंकि भाई मैं हर क्लास में बच्चों से बार-बार यही रिक्वेस्ट करता हूं कि पेन और कॉपी से आप कोई भी क्लास देख रहे हो, चाहे आप ऑनलाइन ऑफलाइन कोई भी वीडियो वगैरह देख रहे हो, किसी भी सब्जेक्ट की पढ़ाई कर रहे हो, पेन और कॉपी के साथ बैठा करो। इससे होता क्या है कि जो आप पढ़ाई कर रहे हो, जो चीज़ पढ़ रहे हो, अगर अच्छे तरीके से समझ रहे हो और अगर आपने लिख दिया तो इसको बोलते हैं सोने पे सुहागा हो जाएगा। यानी कि जो बच्चे कहते हैं जी हमको याद नहीं होता, लिखने से अगर आप याद करोगे, लिखकर लिखोगे तो भाई आपको 100% याद होगा, और ऐसा याद होगा कि भाई जीवन में आप कभी नहीं भूलोगे। लिखने से लिखावट में सुंदरता आती है, लिखने से आपकी स्पीड बनती है। क्लियर? जिस स्पीड के अभाव में आप एग्जाम के अंदर अक्सर 2 या 3 क्वेश्चन छोड़कर आ जाते हो, अगर एक क्वेश्चन भी अगर आपने छोड़ दिया तो बताइए 95 प्लस लाने पा, पाने का जो सपना है वो आपका टूट जाता है, उसी वक्त चकनाचूर हो जाता है। क्लियर है? और आगे चल के जब आप कंपटीशन की तैयारी करते हो, जहां पर आपको बहुत सारा लिखना पड़ता है, तो अगर आपकी आदत नहीं होगी तो आपका हाथ थक जाएगा। क्लियर है? समय से पहले आप अपने प्रश्नों का पूरा हल नहीं कर पाओगे। क्लियर है? तो आपको आगे चल के बड़ी ही कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। तो आज और अभी ये आदत डालो और इस समस्या के लिए हमेशा हमेशा के लिए इस समस्या से छुटकारा पाइए। क्लियर है? इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ भाई, करना या ना करना ये आपकी मर्जी के ऊपर डिपेंड करता हूँ। मेरा मा-, मेरा मानना है कि भाई अगर हम कोई भी कार्य करते हैं, हो सकता है कि 5 दिन, 10 दिन, 15, 20 दिन, महीना भर लगे, है ना, उस आदत को बनाने में। डेवलप मानते हैं कि आपकी आदत नहीं है, लेकिन अगर हो गई, पड़ गई, तो फिर आपकी बल्ले बल्ले है। आने वाले समय में आप जब आप हायर स्टडीज के लिए जाओगे तो आपको समझ में आएगा कि मैं जो बोल रहा था कितना इंपॉर्टेंट है लिखना। जी हाँ बच्चों, क्लियर हो गया? कर दें शुरुआत? चलो जी कर देते हैं शुरुआत। आज हम क्या पढ़ेंगे एक बार नज़र डालते हैं। तो भाई आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं, तो भाई पहले तो लेखक का जीवन परिचय। भाई पाठ जितना ज़रूरी है उतना ही ज़रूरी लेखक का जीवन परिचय होता है। ये मैं आपको अक्सर हर बार बताता हूँ कि भाई जो पाठ पढ़ा करें तो आप कम से कम उसके लेखक के बारे में, लेखिका के बारे में, कवि और कवित्री के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी प्राप्त आपको होनी चाहिए।
क्लियर? क्योंकि अक्सर एक जीवनी जो है आपसे पूछी जाएगी और जीवनी आप तभी लिख पाओगे जब आप लेखक के जीवन परिचय से रूबरू रूबरू हो पाओगे। क्लियर हो गया? चलो तो लेखक का हम जीवन परिचय करेंगे, साथ साथ पाठ का सार करेंगे कि आखिर ये पाठ कह क्या रहा है, किस संदर्भ में कह रहा है। क्लियर हो गया? तो सार से क्या होगा, पूरा का पूरा ओवरऑल आपको पाठ के बारे में पता चल जाएगा। साथ में गद्यांश के आधार पर कुछ प्रश्न और उत्तर करेंगे जो अक्सर आपके एग्जाम के अंदर आते हैं, और ये पठित गद्यांश होता है जो आपके एग्जाम के अंदर आपको अच्छे नंबर दिलाता है। क्लियर? और मैं अक्सर इसको फ्री के नंबर बोलता हूँ क्योंकि इसमें से जो प्रश्न और उत्तर होते हैं, प्रश्न जो होते हैं उसके उत्तर उसी गद्यांश में छुपे होते हैं। क्लियर हो गया? देखने में आसान होता है, लेकिन आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे तो भाई आप इन नंबरों को अर्जित कर पाओगे बोरे की पूरे के पूरे। क्लियर हो गया? बात समझ में आ गई? चलो जी, तो कर देते हैं हम अपनी जीवन परिचय यानी कि लेखक के जीवन परिचय की शुरुआत। चलो भाई, जो जीवन परिचय तथा साहित्यिक उपलब्धियां क्या क्या हैं पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की, तो आइए एक नज़र डालते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं पंडित जी के बारे में। तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्म 25 सितंबर 1916, ये डेट याद रखो, जन्म का वर्ष हमेशा याद रखना। किसी भी लेखक, किसी भी लेखिका, किसी भी कवि और किसी भी कवित्री के बारे में आपको पता होना चाहिए इनका जन्म कब हुआ था, इनकी मृत्यु कब हुई थी, शिक्षा, दीक्षा, माता का नाम, पिता का नाम, साहित्यिक योगदान, पुरस्कार, सम्मान, ये सब एक जीवन परिचय में आपको लिखना होता है। क्लियर हो गया? तो 25 सितंबर 1916 को कहाँ ये? मथुरा, उत्तर प्रदेश। कहाँ ये पैदा हुए थे? मथुरा में पैदा हुए थे। मथुरा उत्तर प्रदेश के नगला चंद्रभान में इनका हुआ था जन्म। और इनके पिता श्री भगवती प्रसाद उपाध्याय, इनके पिता का नाम था भगवती प्रसाद उपाध्याय। जी हाँ, तो इनके पिता का नाम भगवती प्रसाद उपाध्याय और इनकी माता का नाम था श्रीमती राम प्यारी। क्लियर हो गया? एक धार्मिक विचारों वाली ये महिला थी। क्लियर है? घर के अंदर पूजा पाठ वगैरह जो होता है ना, तो घर के संस्कार जो है वो आपको संस्कारी बनाते हैं। तो घर का माहौल, कहते नहीं बच्चा जिस माहौल में पड़ा बड़ा होता है, बच्चा वही जो देखता है वही करता है। क्लियर हो गया? क्योंकि बच्चा जो होता है वो कच्ची मिट्टी के घड़े के समान होता है। उसको आप जो चीज़ बताओगे, जैसे बताओगे, जैसे संस्कार घर में होते हैं वही उनको बच्चा वैसे ही ग्रहण करता है। भाई इनके पिता भारतीय रेलवे में नौकरी किया करते थे और इसीलिए इनका अधिकतर समय बाहर ही बीतता था। क्लियर है? रेलवे डिपार्टमेंट की जो नौकरी होती है आपने देखा होगा, आज यहाँ है कल वहाँ है। क्लियर? तो इस तरीके से अक्सर जो समय था इनका भाई बाहर ही बीता। पंडित जी अपने ममेरे भाइयों के साथ खेलते हुए बड़े हुए। ममेरे भाइयों का मतलब होता है मामा के लड़के। क्लियर है? मामा का लड़का ममेरा भाई कहलाता है। तो ममेरे भाइयों के साथ खेलते हुए बड़े हुए। जब इनकी आयु तीन वर्ष की थी तब इनके पिता की मृत्यु हो गई थी।
क्लियर है? बहुत छोटे थे ये, उनको याद भी नहीं होगा। इनके पिता का देहावसान हो गया था, देहांत हो गया था बहुत छोटी सी उम्र में, और पिता की मृत्यु के बाद इनकी माता अक्सर बीमार रहने लगी थी। क्लियर? कुछ समय के पश्चात इनकी माता जी की भी हो गई मृत्यु, यानी कि पिता और माता का साया जो था इनके सर से उठ चुका था। इन्होंने पिलानी, आगरा तथा प्रयाग में शिक्षा प्राप्त की और बीएससी बीटी करने के बाद भी इन्होंने नौकरी नहीं की। आजकल जो है अक्सर कहते नहीं है कि भाई आज का जो माइंड सेट है वो क्या है कि भाई अच्छी सी नौकरी मिल जाए, यानी कि कहने का मतलब है आपने पढ़ाई लिखाई करी, क्लियर है, बीटेक किया आपने, तो भाई आज जो भी चीज़ आप करते हो आपका एक मैं, मैं, आपका जो है ध्येय क्या होता है, फटाफट से अच्छी नौकरी मिल जाए मुझे। तो इन्होंने बीएससी बीटी करने के बाद भी नौकरी नहीं की, यानी कि कुछ और ही करने का मन था। और भाई अपना सारा जीवन राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ में लगा दिया। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ जो कि आरएसएस के नाम से जानते हो आप लोग, आरएसएस सुना है तो इसकी फुल फॉर्म है राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ। जी हाँ भाई, तो ये आरएसएस से आते थे। अपना संपूर्ण जीवन जो है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में लगा दिया इन्होंने। अपने छात्र जीवन में ही ये इस आंदोलन में चले गए थे। बाद में ये राष्ट्रीय स्वयंसेवक के लिए प्रचार और प्रसार भी करने लगे थे। क्लियर हो गया भाई। वहां रहते हुए आरएसएस की जो नीतियां होती हैं, आरएसएस की नीतियों का इन्होंने किया क्या, जोर शोर से प्रचार और प्रसार किया, जन जन तक इनकी नीतियों को पहुंचाने का कार्य किया। वर्ष 1961 में अखिल भारतीय जनसंघ के बनने पर इन्हें संगठन मंत्री बनाया गया। इकसठ में जब भारतीय जनसंघ बना तो इनको क्या है, इनको संगठनात्मक मंत्री का जो है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करने के लिए दिया, यानी कि संगठन मंत्री इनको बनाया गया। और उसके बाद उन्नीस सौ तिरपन में ये अखिल भारतीय जनसंघ के महामंत्री बनाए गए। महामंत्री के तौर पर पार्टी में लगभग पंद्रह सालों तक जो हैं वो इस पद पर रहे। महामंत्री के तौर पे ये पंद्रह साल तक जो इस पद पर रहकर अपनी इस पार्टी को एक मजबूत आधारशिला दी दी। क्लियर है। कालीकट अधिवेशन, कालीकट अधिवेशन वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में ये अखिल भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष निर्वाचित हुए। क्लियर है। ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ को एक रेल यात्रा के दौरान कुछ असामाजिक तत्वों ने रात को मुगल सराय उत्तर प्रदेश के आसपास इनकी हत्या कर दी। क्लियर हो गया। असामाजिक तत्वों ने रात में मुगल सराय जो है वहां आ, इनकी हत्या कर दी गई और मात्र बावन साल की आयु में पंडित जी ने अपने प्राण देश को समर्पित कर दी। तो ये है इनका छोटा सा जीवन परिचय। साहित्यिक सेवाओं की अगर बात करी जाए तो साहित्य में क्या योगदान है, तो क्या क्या सेवाएं, तो अगर बात करी जाए तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय महान चिंतक और संगठनकर्ता तथा एक ऐसे नेता थे जिन्होंने जीवन पर्यंत अपनी व्यक्तिगत ईमानदारी व सत्यनिष्ठा को महत्व दिया। आजकल ऐसे नेता कहाँ मिलते हैं? आजकल ऐसे नेता का जीवन पर्यंत यानी कि पूरा जीवन जो है इन्होंने ईमानदारी और सत्यनिष्ठा को सर्वोपरि माना। क्लियर है? यही इनके जीवन का सार था। क्लियर है? और आने वाले समय में आ, इनके पद चिन्हों पर चलकर बहुत सारे जो नेता हैं वो इनको अपना आदर्श मानने लगे। लेकिन आज सच्चाई ये है कि आज के जो नेता हैं वो अपने आदर्श खो चुके हैं, है ना। ईमानदारी तो आज की है ना बेमानी हो चुका है। चलिए भाई, आज के परिदृश्य में देखा जाए तो राजनीति के अतिरिक्त साहित्य में भी इनकी गहरी अभिरुचि थी। राजनीति के साथ साथ गहरी रुचि रखा करते थे साहित्य में। और ऐसे बहुत सारे नेता हैं जिसमें अटल बिहारी वाजपेयी जी भी हैं जो एक कवि हुआ करते थे, बाद में हमारे देश के प्रधानमंत्री बने। और इनके हिंदी और अंग्रेजी के लेख विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होते रहते थे। केवल एक बैठक में ही इन्होंने चंद्रगुप्त नाटक लिख डाला था। तो असीम प्रतिभा थी इनके अंदर और इनकी प्रतिभा इसी चीज़ से झलकती है कि ये बैठक एक में बैठक चल रही थी और बैठक में बैठे बैठे ही बैठक चल रही है और इन्होंने एक नाटक लिख डाला, चंद्रगुप्त नाटक लिख डाला। तो यह है इनकी प्रतिभा। चलो अब कृतियों की बात कर लेते हैं। तो इनकी कुल कुछ जो प्रमुख पुस्तकें इस प्रकार हैं, जैसे कि दो योजनाएं, दो योजनाएं, राष्ट्र जीवन की दिशा, कि भाई एक देश को आ, किस दिशा के अंदर अग्रसर होना चाहिए, वहाँ का सामंजस्य जो है सामाजिक ताना बाना किस तरीके से होना चाहिए, एक राष्ट्र को एक सही दिशा आ, किस तरीके से प्रदान की जाए, तो क्या क्या परिदृश्य होने चाहिए एक देश के निर्माण में, उसमें इन्होंने लिखा इस पुस्तक में सम्राट चक्रगुप्त चंद्रगुप्त राजनैतिक डायरी, जिसमें अपने राजनीतिक जीवन के बारे में इन्होंने लिखा और एक राजनेता का क्या कर्तव्य होना चाहिए, क्या इस परिदृश्य में एक नेता का जो परम कर्तव्य क्या होना चाहिए अपने जनता के प्रति, लोगों के प्रति। जगत गुरु शंकराचार्य पर इन्होंने लिखा है, एकात्मक मानवतावाद पर इन्होंने लिखा है, एक प्रेम कथा, लोकमान्य तिलक की राजनीति के बारे में इन्होंने विस्तार से इस पुस्तक में जिक्र किया है। राष्ट्र धर्म, राष्ट्र धर्म क्या होना चाहिए, क्लियर है। तो इसकी परिभाषा इन्होंने बताई, राष्ट्रधर्म के बारे में बताया। पांच जन्य, जो है इनकी कृतियों में एक प्रमुख है। भाषा शैली की अगर बात करी जाए तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी पत्रकार तो थे ही, विशेष क्या ये पत्रकार तो थे ही, साथ में चिंतक और लेखक भी थे। जनसंघ के राष्ट्र जीवन दर्शन के निर्माता दीनदयाल जी का उद्देश्य स्वतंत्रता की पुनर्रचना के प्रयासों के लिए विशुद्ध भारतीय तत्व दृष्टि प्रदान करना था। क्लियर है? इन्होंने भारत की सनातन विचारधारा को युगानुकूल रूप में प्रस्तुत करते हुए देश को एकात्म मानवतावाद जैसी प्रगतिशील विचारधारा दी। क्लियर है? सनातन आपने देखा होगा, आजकल सनातन का बड़ा बोलबाला है, जहां देखो इन्हें सनातन सनातन, लेकिन लोगों को इसका असली मूल तत्व ही नहीं पता, मूल भाव ही नहीं पता क्या होता है। तो सनातन विचारधारा को ये मानने वाले थे और सनातन का प्रचार और प्रसार करना अपना परम कर्तव्य समझते थे। और वो ये समझते थे कि भारत का जो ताना बाना है वो सनातन संस्कृति के इर्द गिर्द घूमता है। क्लियर है? और इसीलिए सनातन विचारधारा को युगानुकूल रूप में प्रस्तुत करते हुए देश को एकात्म मानवतावाद जैसी प्रगतिशील विचारधारा मानते थे। क्लियर हो गया? बात समझ में आ गई? तो ये एक छोटा सा जीवन परिचय है। जीवन परिचय भाई हर किसी लेखक, लेखिका, कवि, कवित्री का आपको आना चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम के अंदर अक्सर पूछ लिया जाता है। क्लियर है? जो इम्पोर्टेंट हैं वो तो आपको याद रखने ही रखने हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट नहीं भी लगते हैं आपको उनको भी याद। आप ऐसी आदत बनाओ कि पाठ पढ़ रहे हो, पाठ के लेखक के बारे में अवश्य पढ़ो। इसीलिए हम पाठ पढ़ाते से पहले हम लोग लेखक के बारे में विस्तार पूर्वक बताते हैं। क्लियर? ताकि आपको पता चल जाए कि आखिर लेखक का जो जीवन परिचय है वो कितना महत्वपूर्ण क्यों है। चले भाई आगे बढ़ें, चलो भाई और आगे बढ़ते हैं। पाठ के सार की बात करते हैं। तो पाठ के सार की बात करते हैं। इस पाठ के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है लेखक, तो आपको सर्वप्रथम ज्ञात होना चाहिए कि भाई राजनीतिक दलों के विषय में लेखक के अपने विचार हैं और वो विचार क्या है ये बताया गया है। तो लेखक के अनुसार भारत के अधिकांश राजनीतिक दल पाश्चात्य विचारों को लेकर ही चलते हैं। भारत के जो अनेक राजनीतिक दल हैं, इनका कहना है, इनका अपना विचार है और विचार हर व्यक्ति का अलग-अलग हो सकता है। हो सकता है आपके विचार हमसे ना मिलें, हमारे विचार आपसे ना मिलें। हो सकता है, हो सकता है कि भाई पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के विचार आपसे ना मिलें, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इनको अपना आइडल मानते हैं, इनके विचारों पर चलते हैं, है ना। जनसंघ के बहुत सारे फॉलोअर्स हैं, जनसंघ के, जनसंघ के विरोधी भी हैं और जनसंघ को मानने वाले भी हैं। क्लियर? तो आप इससे कह सकते हो कि भाई आ, इस दुनिया में अगर आप आए हो तो आपसे कुछ लोग सहमत होंगे और कुछ लोग असहमत भी होंगे। क्लियर है? तो राजनीतिक दलों के विषय में इनके विचार हैं कि भैया राजनीतिक दल जो है वो पाश्चात्य विचारों को लेकर चलते हैं।
क्लियर है? वे पश्चिम की किसी न किसी राजनीतिक विचारधारा से जुड़े हुए हैं तथा वहां के दलों की नकल मात्र है। इनका ऐसा मानना है कि जितने भी दल हैं ये पाश्चात्य यानी कि पाश्चात्य विचारधारा से जुड़े लोग हैं और इनको चलाने वाले, इनको मानने वाले, और यह पश्चिम का कोई ना कोई राजनीतिक दल है या कोई ना कोई ऐसे राजनीतिक विचारक हैं भाई उनको मानने वाले हैं। तो आप साफ तौर पे कह सकते हो कि भाई लोग नकल करते हैं। क्लियर है? तो ये अनेक दलों की यानी कि पाश्चात्य के जो राजनीतिक दल हैं उनकी एक नकल मात्र है। जो हमारे राजनीतिक दल हैं उनके संदर्भ में इनके अपने विचार थे और वे भारत की इच्छाओं को पूर्ण नहीं कर सकते। अब अगर पाश्चात्य संस्कृति जो है, पाश्चात्य विचार जो हैं वो भारत की संस्कृति को, भारत की इच्छा को भैया ये पूर्ण नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता, हमारे संस्कार बिल्कुल अलग हैं, जो कि पाश्चात्य से तो बिल्कुल अलग हैं। क्लियर है? चलो, और न ही चौराहे पर खड़े विश्व मानव का मार्गदर्शन कर सकते हैं। क्लियर हो गया? भाई हमारे यहाँ अनेक जातियां हैं, अनेक धर्म हैं। क्लियर है? और ये सनातन को मानने वाले थे, तो इनका कहना ये है कि हमारे जो विचार हैं, हमारी अपनी एक अलग संस्कृति है जो कि पाश्चात्य की संस्कृति से बिल्कुल मेल नहीं खाती। क्लियर हो गया? मनुष्य के विकास में समाज का दायित्व क्या होना चाहिए, इस पाठ के माध्यम से बताया गया है, दर्शाया गया है। आप एक नज़र डालिए तो लेखक ने मनुष्य के विकास में समाज के दायित्व को महत्वपूर्ण माना है। क्लियर है? इंसान का विकास तभी हो, क्योंकि मनुष्य क्या है? मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। मनुष्य क्या है? मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। इसी समाज में रहना है। अच्छे लोग भी हैं इस समाज में, बुरे लोग भी हैं इस समाज में। क्लियर है? और लेखक ये मानता है कि मनुष्य के विकास में समाज के दायित्व को बहुत ही महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट जगह मिलनी चाहिए। क्लियर है? आप समाज में जब कोई अच्छा आ, किसी को अच्छा करते हुए देखते हो तो आपके अंदर से क्या प्रेरणा मिलती है? मिलती है उससे प्रेरणा नहीं मिलती है कि भाई मैं भी ऐसा करूं, मेरा बच्चा भी ऐसा करे। क्लियर है? तो समाज का बड़ा ही उत्तरदायित्व है हमारे विकास में। क्लियर हो गया? और लेखक के अनुसार ये मानना है कि भाई संसार में जन्म लेने वाले प्रत्येक व्यक्ति के भरण पोषण, शिक्षण, स्वास्थ्य एवं क्षमता की अवस्था तथा अस्वस्थ एवं अक्षमता की अवस्था में उचित अवकाश की व्यवस्था करने और जीविकोपार्जन की जिम्मेदारी समाज की है। क्लियर हो गया? इंसान का भरण पोषण क्लियर है? खान पान किस तरीके का होना चाहिए, किस तरीके की शिक्षा दीक्षा होनी चाहिए, स्वास्थ्य संबंधी जो समस्याएं होती हैं, स्वास्थ्य किस प्रकार का होना चाहिए, खान पान, रहन सहन, और आपके अंदर पोटेंशियल क्या है। क्लियर है? आप कितने क्षमतावान हैं।
क्लियर हो गया? समाज के अंदर अगर आप रह रहे हो तो भाई अवस्था की उचित अवकाश की व्यवस्था करने और जीविकोपार्जन, यानी कि भैया लालन पालन करने के लिए अगर आप एक समाज के अंदर रहते हो, अगर आप एक भरे पूरे परिवार के अंदर हो, तो भाई इस परिवार के भरण पोषण की जिम्मेदारी भी आपकी है, क्योंकि आप एक सामाजिक प्राणी हो। तो आप इसी समाज में पैदा हुए हो और इस समाज की ये जिम्मेदारी बनती है कि भाई आपके भरण पोषण में, आपके शिक्षण से जुड़ी हुई बातों में, स्वास्थ्य में और आपकी जो पोटेंशियल है, आपकी क्षमता को उभारने के किस तरीके से आपके अंदर की, अंदर का जो आपके अंदर जो काबिलियत है उसको आप बाहर आने के लिए क्या-क्या कर सकते हैं, तो भाई इसकी जिम्मेदारी समाज की है। प्रत्येक सभ्य समाज की किसी न किसी रूप में इसका पालन भी करता है और एक जिम्मेदार जो समाज होता है, जिम्मेदार सामाजिक व्यक्ति होते हैं, वो कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में इस सामाजिक दायित्व का क्या करता है, निर्वहन करता है। और लेखक ने समाज द्वारा मनुष्य का उचित ढंग से निर्वाह करने को प्रगति का मानदंड माना है। और अगर समाज के द्वारा मनुष्य का उचित ढंग से जो है निर्वाह होगा, उचित तरीके से, अगर कहते नहीं है कि समाज, समाज के अंदर क्या होता है, सबसे बड़ी चीज़ है क्या, मनुष्य को मनुष्य के काम आना। क्लियर है? इसमें मनुष्यता का भी दर्पण होता है। और अगर एक व्यक्ति अपने दायित्व या समाज जो है वो अगर आ, अपने उत्तरदायित्वों का सही तरीके से निर्वाह करता है तो भाई प्रगति का मानदंड माना है उसको। क्लियर है? देश तरक्की करेगा, व्यक्ति तरक्की करेगा, समाज तो करेगा ही करेगा, साथ में वो देश तरक्की करेगा जिस देश के अंदर आप लोग सामाजिक ताने बाने को आ, बना रहे हो, उसके अंदर जी रहे हो और उसको आगे की तरफ लेके जा रहे हो। और इसीलिए लेखक का मानना है कि भैया न्यूनतम जीवन स्तर की गारंटी, शिक्षा, जीविकोपार्जन के लिए रोजगार, सामाजिक सुरक्षा और कल्याण को हमें मूलभूत अधिकार के रूप में स्वीकार करना होगा। क्लियर हो गया? अगर अपने जीवन स्तर को ऊंचा बनाना चाहते हो, अगर अपने परिवार को समृद्धि की राह पर लेकर जाना चाहते हो, तो रोजगार सर्वोपरि। हर एक व्यक्ति को रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य, ये क्या है, ये हमारी, इनकी गारंटी अगर आपको दी जाती है, ठीक है, तो ये क्या है, ये आपके विकास में, आपके पारिवारिक विकास में, देश के विकास में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। क्लियर है? जीवन स्तर की गारंटी एक, ये हमारे मौलिक अधिकार होने चाहिए। क्लियर हो गया? हमारे मूलभूत अधिकार हैं ये। अच्छी शिक्षा हर एक व्यक्ति को, चाहे वो गरीब हो, अमीर हो, चाहे वो रिक्शे चलाने वाले का बेटा हो, मैला ढोने वाले का बेटा हो, नाली साफ करने का वाले का बेटा हो, ये नहीं कि आप एक अमीर व्यक्ति हैं, अच्छी अच्छे सोसाइटी के अंदर रहते हैं तो आपका बच्चा जो है अच्छे स्कूल में पढ़े, और जो नाली साफ करने वाले का बच्चा है सरकारी स्कूल में पढ़े। तो कहने का मतलब है कि यहाँ भेदभाव नहीं होना चाहिए, ये हमारे मूलभूत अधिकार है। क्लियर है? अगला एक पॉइंट है भाई, मानव सामाजिक व्यवस्था का केंद्र है। क्लियर है? बिल्कुल सही बात है। एकात्म मानववाद मानव जीवन व संपूर्ण सृष्टि के एकमात्र संबंध का दर्शन है और पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने इसका वैज्ञानिक विवेचन किया है। क्लियर है? बड़े दूरदृष्टि वाले व्यक्ति थे, आगे की सोचते थे, नई नई चीज़ों जो है उससे रूबरू होना। ये कहते थे कि बच्चा मनुष्य को जो है वो पुरानी संस्कृति के साथ साथ आधुनिकता के दौर में जो नई नई चीज़ें हैं उन पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ज़माना बदल रहा है, साइंस का ज़माना है और आने वाले समय में जो है हम लोग बहुत ज़्यादा तरक्की कर सकते हैं। तो ऐसे इनके विचार थे और उनके अनुसार हमारी संपूर्ण व्यवस्था का केंद्र मानव होना चाहिए। हमारी संपूर्ण व्यवस्था का जो केंद्र बिंदु है वो इंसान को होना चाहिए, मानव को होना चाहिए, यानी कि मनुष्य को होना चाहिए। जो जहाँ मनुष्य है वहाँ ब्रह्मांड है के न्याय के अनुसार संपूर्ण सृष्टि का जीवमान प्रतिनिधि एवं उसका उपकरण है। क्लियर है? इस ब्रह्मांड मनुष्य के बिना इस ब्रह्मांड की कल्पना भी करना मुश्किल है। क्लियर है? चलो भाई, जिस व्यवस्था में पूर्ण मानव के स्थान पर एकांकी मानव पर विचार किया जाए वह अधूरी है। क्लियर है? संपूर्ण मानव का विकास, किसी एक व्यक्ति का विकास नहीं, संपूर्ण मानव जाति का विकास। क्लियर हो गया? चलो भाई, लेखक के अनुसार भारत ने संपूर्ण सृष्टि रचना में एकत्व देखा है। हमारा आधार एकात्म मानव है और इसीलिए एकात्म मानवतावाद के आधार पर हमें जीवन की सभी व्यवस्थाओं का विकास करना होगा। क्लियर है? सिद्धांत और नीति से संपादित प्रगति के मानदंड, ये जो लेख है सिद्धांत और नीति से संपादित ये जो प्रगति का मानदंड, ये जो लेख है, ये अध्याय, इसमें लेखक ने मनुष्य को सामाजिक व्यवस्था के केंद्र में रखा है। क्लियर है? चाहे वो राजनैतिक व्यवस्था हो, चाहे वो सामाजिक व्यवस्था हो, केंद्र बिंदु में तो मानव ही है। क्लियर है? अब इस केंद्र बिंदु इसमें मानव को हटा दिया जाए तो मानव जो सामाजिक रचना है, संरचना है, वो ढह जाएगी, राजनीतिक व्यवस्था है वो खत्म हो जाएगी। तो केंद्र बिंदु में तो भैया मानव ही और मनुष्य द्वारा अपने भरण पोषण में असमर्थ होने पर, मनुष्य के द्वारा अपने भरण पोषण में असमर्थ होने पर समाज को उसका दायित्व सौंपा है।
क्लियर है? बात समझ में आ गई? तो समाज की की एक जिम्मेदारी बनती है, है ना। लोगों से समाज है और समाज से लोग हैं। तो एक व्यक्ति अपना भरण पोषण नहीं कर पा रहा है तो भाई समाज समाज को इसका बीड़ा उठाना पड़ेगा और समाज को उसका दायित्व तो पूरा करना पड़ेगा। भाई साथ ही समाज में व्याप्त कुरीतियों को परंपरा का नाम देकर अपनाए रखने की संकीर्ण मानसिकता व भारतीय एवं पाश्चात्य समाज के सैद्धांतिक विभेदों को प्रकट करते हुए मनुष्य को अपना बल दिखाने तथा विश्व की प्रगति में सहायक भूमिका निभाने के लिए प्रेरित किया है। वही समाज के अंदर अनेक कुरीतियाँ व्याप्त हैं, पता है आपको? समाज के अंदर अनेक सारी कुरीतियाँ हैं जो इनको समाप्त करने की ज़रूरत है। अगर आप आ, अपने देश के लोगों का जीवन स्तर ऊपर करना चाहते हैं तो ये समाज में बहुत सारी कुरीतियाँ हैं, इनको आपको दूर करना पड़ेगा। क्लियर है? इनसे ऊपर आना पड़ेगा, पाश्चात्य की संस्कृति को छोड़ना पड़ेगा। क्लियर है? आधुनिकता के दौर में हमें क्या करना, नई नई चीज़ों को अपनाना पड़ेगा और अपने लोगों को आगे लेके आना पड़ेगा। तभी हम अपने अपने लोगों का विकास कर सकते हैं, समाज का विकास कर सकते हैं और साथ ही साथ देश का विकास कर सकते हैं। चलो अगला पॉइंट इसमें बताया है कि भारतीय संस्कृति के प्रति संकीर्ण मानसिकता, भारतीय संस्कृति के प्रति संकीर्ण मानसिकता, इसको लेखक ने गलत माना है। क्लियर है भाई? लेखक के अनुसार भारतीय संस्कृति के प्रति निष्ठा लेकर चलने वाले कुछ राजनीतिक दल हैं, लेकिन वे भारतीय संस्कृति की सनातनता यानी कि प्राचीनता को उसकी गतिहीनता समझ बैठते हैं। यानी कि भारत की जो संस्कृति है, हमारी जो सभ्यता है, क्लियर है, उसको लोग भूल गए। तो कहने का मतलब ये है, लेखक ये मानता है कि हमें अपनी संस्कृति साथ साथ लेकर चलनी पड़ेगी, लोगों को साथ साथ लेकर चलना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि पाश्चात्य संस्कृति में हम अपनी सनातनता को भूल जाएं। क्लियर है? कुछ लोग इसी सनातन संस्था को क्या करते हैं, गतिहीनता समझ बैठे हैं और इसीलिए दल पुरानी रूढ़ियों का समर्थन करते हैं। अपनी संस्कृति जो है, हमारी संस्कृति जो है, सनातन संस्कृति जो है, इसको क्या है, भूल गए। क्लियर हो गया? तो भारतीय संस्कृति के क्रांतिकारी तत्वों की ओर उनकी दृष्टि नहीं जाती है। समाज में प्रचलित अनेक कुरीतियों जैसे कि छुआछूत। अब छुआछूत क्या है?
है ना। ऊंच नीच, छुआछूत, जात पात। अब आपने देखा होगा आज भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो छुआछूत मानते हैं। क्लियर है कि भाई वहाँ मत जाना, वो तो ऊंची जाति के हैं। जात पात आज भी हमारे गांव में है, शहरों में थोड़ा सा हालांकि कम देखने को मिलता है, लेकिन गांव देहात में आज भी है। क्लियर। आज भी बहुत सारे ऐसे किस्से सुनने को मिल जाएंगे कि लोगों को मूछ जो है ऊपर कहते नहीं है, उसको ऊपर नहीं करने दिया जाता, मना ही है इस विशेष जाति के लिए। क्लियर है। आज भी विशेष जाति के या जो व्यक्ति है वो घोड़ी पर चढ़कर अपनी बारात नहीं निकाल सकता। तो ये क्या है, आज भी सामाजिक कुरीतियाँ ही तो हैं। क्लियर है। छुआछूत विद्यमान है, इसको दूर करना चाहिए। जाति भेद, दहेज प्रथा आज भी हमारे समाज के अंदर एक अभिशाप है। सबसे बड़ी चीज मृत्यु भोज है ना। बहुत सारी सरकारें हैं जिनमें उन्हें इस पर प्रतिबंध लगा दिया, लेकिन आज भी जब कोई व्यक्ति मरता है तो उसकी तेरहवीं होती है, होती नहीं होती है। यानी कि मृत्युभोज जो है ये भी एक सामाजिक कुरीति है, हमें और आपको बीड़ा उठाना पड़ेगा। क्लियर है। इन कुरीतियों को दूर करना पड़ेगा, तभी हम अपना, अपने लोगों का जीवन स्तर ऊंचा उठा सकते हैं और अपने देश को आगे तरक्की की तरफ लेकर जा सकते हैं। नारी अवमानना, आज भी नारियों का अपमान होता है। क्लियर। नारी को पैर की जूती समझी जाती है आज भी। क्लियर, आज भी सब समाज में। लेकिन आपको बता दें कि लड़कियां आज भी, आज जो हैं हर फील्ड में आगे हैं। कहीं कहीं तो ऐसे ऐसे क्षेत्र हैं जहां लड़कियों ने लड़कों को भी पीछे छोड़ दिया। तो लड़की किसी भी क्षेत्र में जो है, स्त्री जो है वो कहीं भी मनुष्य से कभी भी किसी भी रूप में पीछे नहीं है। क्लियर है। नारी अवमानना आदि को लेखक ने भारतीय संस्कृति और समाज के लिए रोग के लक्षण माना है। ये क्या है? ये एक मानसिक रोग है और कुछ नहीं। क्लियर है। तुम कौन जात के हो, तुम फलाने जात के हो, तुम ऊंच हो, तुम नीच हो, दहेज में हमको स्कॉर्पियो चाहिए। क्लियर है, बात समझ में आ गई है ना। तो ये सब जो है आ, समाज का एक बहुत बड़ा वर्ग है जो इन सब चीज़ों से, इन सब चीज़ों को बढ़ावा भी दे रहा है और इन सब चीज़ों से ग्रसित भी है। तो हमें और आपको मिलकर इन कुरीतियों को इस समाज से दूर करना पड़ेगा। भारत के कई महापुरुष भारतीय परंपरा और संस्कृति के प्रति निष्ठा रखते थे, वे इन बुराइयों के विरुद्ध लड़े। इतिहास गवाह है, इतिहास गवाह है कि भैया अनेक स्वतंत्रता सेनानी, अनेक क्रांतिकारी हुए हैं, अनेक जो महापुरुष हुए हैं जिन्होंने इन परंपराओं, इन संस्कृतियों को बनाए रखने के लिए समाज में लड़ाई की है। क्लियर है? सती प्रथा हुआ करती थी, एक व्यक्ति मर जाया करता था तो उसके मर जाने के बाद एक व्यक्ति तो चला गया इस दुनिया से, लेकिन इसमें उस पत्नी का क्या दोष? पत्नी को जीते जाते चिता पर जला दिया जाता था, सती कर दिया जाता था उसे, है ना। तो ये बहुत सारी कुरीतियाँ हैं जिनके बड़े बड़े महापुरुषों ने इन कुरीतियों को पार पाने के लिए अपना पूरा संपूर्ण जीवन जो है वो लगा दिया। किसके लिए? लोगों के लिए, समाज के लिए, देश के लिए। तो हमें ऐसे लोगों को दंडवत प्रणाम करना चाहिए, हमें ऐसे लोगों को आ, मन ही मन हमें ऐसे लोगों की प्रशंसा भी करनी चाहिए जिनकी वजह से शायद आज हम लोग अच्छा जीवन यापन कर पा रहे हैं। अंत में लेखक ने स्पष्ट किया है कि भाई हमारी सांस्कृतिक चेतना के क्षीण होने के कारण, है ना, रुधियों है। एकात्म मानव विचार भारतीय और भारत के बाहर की सभी चिंता धाराओं का समान आकलन करके चलता है और उनकी शक्ति और दुर्बलताओं को परखता भी है और एक ऐसा मार्ग प्रशस्त करता है जो मानव को अब तक के उसके चिंतन, अनुभव और उपलब्धि की मंजिल से आगे बढ़ा सके, यानी कि उसके विकास में जो है आगे लेके जा सके। क्लियर हो गया? तो ये पाठ का सार था। अब आइए चलते हैं कि भाई एक पॉइंट और भी है इसके अंदर, स्वयं की शक्ति बढ़ाने पर बल देना। ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट एक इसके अंदर पॉइंट है। लेखक के अनुसार क्या लेखक कह रहा है कि भैया पाश्चात्य जगत ने भौतिक उन्नति तो की, लेकिन उसकी आध्यात्मिक अनुभूति पिछड़ गई, अर्थात वो आध्यात्मिक उन्नति नहीं कर पाया। क्लियर हो गया? बात समझ में आ गई? जो पाश्चात्य जगत है, जो हमारे पाश्चात्य के जो देश हैं, उन्होंने भौतिक उन्नति तो करी, उन्होंने परमाणु बम का आविष्कार किया, उन आ, जो हथियारों से सुसज्जित हैं, बहुत सारे देश हैं, आपने देखा होगा टेक्नोलॉजी में बहुत आगे हैं, लेकिन आध्यात्मिक उन्नति जो है उसमें वो कहीं ना कहीं बहुत पीछे रह गए हैं। और इसीलिए वो देश आज के डेट में भारत में आकर इस आध्यात्म की जो शक्ति है इसको बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। उनको पता है ये भौतिक शक्ति से कई हजार गुना ज़्यादा आधुनिक शक्ति है। क्लियर है? और वहीं दूसरी ओर भारत भौतिक दृष्टि से पिछड़ तो गया, इसलिए भारत की आध्यात्मिकता शब्द मात्र रह गई। शक्तिहीन व्यक्ति को आत्मानुभूति नहीं हो सकती। क्लियर है? जो व्यक्ति शक्तिहीन है आत्मानुभूति उसको नहीं हो सकती, बिना स्वयं को प्रकाशित किए सफल सिद्धि यानी कि सफलता प्राप्त नहीं की जा सकती। क्लियर है? बिना स्वयं को प्रकाशित हुए, बिना स्वयं को जाने हुए, क्लियर हो गया, आप सफलता प्राप्त नहीं कर सकते। अतः आवश्यक है कि भाई बल की उपासना के आदेश के अनुसार हम अपनी शक्ति को बढ़ाएं और भाई स्वयं की उन्नति करने के लिए प्रयत्नशील बने। अपनी इंटरनल पावर को बनाना है, आध्यात्मिक शक्ति को बढ़ाना है। क्लियर हो गया? बात समझ में आ गई? क्लियर है? इंटरनल शक्ति के साथ साथ स्वयं की उन्नति करने के लिए भी हम लोग प्रयत्नशील बने, जिससे कि हम अपने रोगों को दूर कर स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सकें। जब मनुष्य अंदर से स्वस्थ होगा, क्लियर है, तो भाई उसको कोई रोग नहीं होगा, ये मैं बता दूं। क्लियर है? अनेक रोगों से ग्रसित हैं, क्यों हैं? दवाई चल रही है, हॉस्पिटल के चक्कर लगा रहे हैं। क्लियर है? तो आध्यात्म में बड़ा ही शक्ति होती है, आध्यात्म में बड़ी शक्ति होती है, बड़ी पावर होती है, ध्यान में बड़ी शक्ति होती है। क्लियर है? तो अपने आप को पहचानो और अनेक रोगों को स्वास्थ्य लाभ प्राप्त हो सकते हैं, अनेक रोगों को दूर करो तथा विश्व के लिए भार न बनकर उसकी प्रगति में साधक की भूमिका निभाने में सहायक हो सकें। क्लियर है? जब कोई व्यक्ति मन से स्वस्थ होता है, क्लियर है, जब कोई व्यक्ति मन से स्वस्थ होता है तो वो तन से स्वस्थ होता है, और जब तन से स्वस्थ होता है तो क्रिएटिविटी जो होती है, उसके माइंड में जो क्या चल रहा होता है उस पर अच्छे तरीके से फोकस करता है और आने वाले समय में उसका अच्छा परिणाम भी निकलता है। चलो आगे बढ़े। चलो आप गद्यांश के आधार पर कुछ प्रश्न और उत्तर दिए गए हैं, तो सब पहले गद्यांश पढ़ो और उसके बाद जो प्रश्न है उनके आपने उत्तर देने। तो जन्म लेने वाले प्रत्येक व्यक्ति के भरण पोषण की, उसके शिक्षण की, जिससे वह समाज के एक जिम्मेदार घटक के नाते अपना योगदान करते हुए अपने विकास में समर्थ है हो सके, उसके लिए स्वस्थ एवं स्वास्थ्य एवं क्षमता की अवस्था में जीविकोपार्जन की, और यदि किसी भी कारण वह संभव न हो तो भरण पोषण की तथा उचित विकास की व्यवस्था करने की जिम्मेदारी समाज की है। और प्रत्येक सभ्य समाज इसका किसी न किसी रूप में निर्वाह करता है। क्लियर हो गया? प्रकृति के यही मुख्य मानदंड हैं और अतः न्यूनतम जीवन स्तर की गारंटी, शिक्षा, जीविकोपार्जन के लिए रोजगार, सामाजिक सुरक्षा के और कल्याण को हमें मूलभूत अधिकार के रूप में स्वीकार करना होगा। ये हमारे मूलभूत अधिकार हैं। अच्छी स्वस्थ स्वास्थ्य, अच्छी शिक्षा, रोजगार, ये सब हमारे जीवन के मूलभूत अधिकारों में से आते हैं। तो उपर्युक्त गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के हमें देने हैं उत्तर। ये गद्यांश पढ़ लिया, इसी तरीके से आपके एग्जाम के अंदर एक गद्यांश आएगा। अब यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो पहला प्रश्न क्या है कि लेखक के अनुसार मनुष्य के विकास में समाज की क्या भूमिका है। इसको ध्यान से पढ़ो और आपको इसका उत्तर बड़े आराम से मिल जाएगा।
क्लियर है? तो उत्तर में क्या लिखेंगे? तो लेखक के अनुसार मनुष्य के विकास में समाज की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। मनुष्य के विकास में समाज की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि समाज में जन्म लेने वाले प्रत्येक व्यक्ति के पालन पोषण, शिक्षण, जीविका के लिए रोज, रोजी रोटी का उचित प्रबंध करना समाज की जिम्मेदारी है। क्लियर हो गया? तो एक जो सभ्य समाज होता, एक जो जिम्मेदार वाले लोग होंगे, जो जिम्मेदारियों से अपने आप को उन्होंने बांध रखा होगा, क्लियर है, वो ये जिम्मेदारी उठाने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। अगला प्रश्न है, मनुष्य की प्रगति का मानदंड क्या है? तो जब समाज मनुष्य के प्रति अपने सभी दायित्वों का निर्वाह पूरी निष्ठा से करता है तो मनुष्य की प्रगति होती है। जब समाज अपने दायित्वों को सही तरीके से निर्वहन करता है तब एक व्यक्ति का सही मायने में विकास होता है। उसकी प्रगति में सामाजिक दायित्व बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। समाज द्वारा मनुष्य का पोषण करना ही प्रगति और विकास का मुख्य मानदंड माना है। क्लियर हो गया? अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, लेखक के अनुसार व्यक्ति के मूल अधिकार क्या होने चाहिए? व्यक्ति के मूल अधिकारों के बारे में पूछा है। क्लियर है? जीवन स्तर की गारंटी, शिक्षा, आजीविका उपार्जन, रोजगार, तो आपने पढ़ा ये लेख। अब यहीं से आपने क्या कर दिया, आपने उत्तर दे दिया। उत्तर है कि लेखक के अनुसार मनुष्य के न्यूनतम जीवन स्तर की गारंटी, शिक्षा, जीवन यापन के लिए रोजगार, सामाजिक सुरक्षा और कल्याण हमारे मूल अधिकार होने चाहिए। ये एक व्यक्ति का मूल अधिकार है। क्लियर हो गया? यहाँ तक चीजें समझ में आ गई? चलो आगे बढ़े। चलो, प्रस्तुत गद्यांश में लेखक का उद्देश्य बताना है, पर्पस। क्लियर है? तो प्रस्तुत गद्यांश में मनुष्य को उसके मूलभूत अधिकारों के प्रति सचेत करना तथा मनुष्य के विकास में समाज के दायित्व का बोध कराना ही लेखक का मूल उद्देश्य है कि भाई समाज का क्या दायित्व है। क्लियर हो गया? और एक व्यक्ति को पता होने चाहिए कि हमारे मूलभूत अधिकार क्या हैं। क्लियर है? तो लेखक का जो मूल उद्देश्य है वो मनुष्य को उसके मूलभूत अधिकारों के प्रति सचेत करा करना, यानी कि जगाना, जागृत करना और मनुष्य के विकास में समाज के दायित्व का बोध कराना। तो ये लेखक का उद्देश्य है इस पाठ के माध्यम से। चलो भाई, अगला है न्यूनतम व व्यवस्था शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। तो न्यूनतम का क्या हो जाएगा? उच्चतम। न्यूनतम का उच्चतम और व्यवस्था का अव्यवस्था। क्लियर है? विलोम शब्द पूछा है, विलोम शब्द यानी कि जस्ट अपोजिट।
क्लियर है? विपरीत। क्लियर हो गया? न्यूनतम यानी कि उच्चतम और व्यवस्था यानी कि अव्यवस्था। इसी तरीके से आपके क्वेश्चन आएंगे। अगले अगले प्रश्न पर चलते हैं, यानी कि अगले गद्यांश की तरफ चलते हैं। तो हमारी संपूर्ण व्यवस्था का केंद्र मानव ही होना चाहिए, जो यथाः पिंडे तद ब्रह्मांडे के न्याय के अनुसार समष्टि का समष्टि का जीवनपान प्रतिनिधि एवं उसका उपकरण है और भौतिक उपकरण मानव के सुख के साधन है, साध्य नहीं। क्लियर है? मानव के सुख के साधन है, साध्य नहीं। और जिस व्यवस्था में भिन्न रुचिलोक का विचार केवल एक औसत मानव से अथवा शरीर, मन, बुद्धि, आत्मा युक्त अनेक ऐषणाओं से प्रसिद्ध पुरुषार्थ चतुष्टयशील पूर्ण मानव के स्थान पर एकांकी मानव का ही विचार किया जाए, वो अधूरा है। क्लियर? हमारा आधार एकात्म मानव है, जो अनेक एकात्म मानववाद यानी कि इंटीग्रल ह्यूमनिज्म के आधार पर हमें जीवन की सभी व्यवस्थाओं का विकास करना होगा। क्लियर हो गया? यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई? चलो, तो उपर्युक्त गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के यहाँ पर उत्तर भी देने हैं। तो पहला प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न है, लेखक के अनुसार सामाजिक व्यवस्था के केंद्र में कौन-कौन होना चाहिए? ये पहला प्रश्न। तो उत्तर में क्या लिखना है? लेखक के अनुसार हमारी संपूर्ण व्यवस्था के मध्य अर्थात केंद्र में मनुष्य ही होना चाहिए। मनुष्य ही ब्रह्मांड का आधार है और पृथ्वी पर जीवन का प्रतिनिधित्व करने वाला है तथा उसका साधन मनुष्य ही है। मनुष्य के बिना इस सृष्टि की कल्पना करना बेकार है। तो केंद्र बिंदु में मानव यानी मनुष्य होना चाहिए। मनुष्य का लक्ष्य क्या है, क्या टारगेट है? टीवी, इंटरनेट आदि भौतिक उपकरण मनुष्य को सुख सुविधाएं पहुंचाने का साधन तो है, उसका लक्ष्य नहीं। क्लियर है? इंसान को ये जो भौतिक सुख सुविधाएं हैं, अगर बात करी जाए, आपको एंटरटेन कर सकती हैं, आपको खुशी प्रदान कर सकती हैं, आपको सुख प्रदान कर सकती हैं, लेकिन ये आपका लक्ष्य नहीं। मनुष्य इन साधनों से सुख तो प्राप्त कर सकता है, परंतु उन्हें अपना लक्ष्य नहीं मान सकता है, क्योंकि मनुष्य का लक्ष्य निरंतर प्रगति करना है। क्लियर है? क्लियर हो गया? आज इस टेक्नोलॉजी का आविष्कार किया तो आप वहीं पर रुकना नहीं है, आपको स्टॉप नहीं होना है। क्लियर? क्या करना है? मनुष्य के विकास में कौन-कौन सी चीज़ें सार्थक सिद्ध हो सकती हैं, कौन सी मनुष्य के विकास में काम आ सकती हैं, देश के विकास में काम आ सकती हैं। तो मनुष्य का जो लक्ष्य है वह निरंतर प्रगति करना है।
क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई। चलो भाई अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो अगला प्रश्न है कि भाई लेखक के अनुसार कौन सी व्यवस्था अधूरी कहलाती है? लेखक किस व्यवस्था को अधूरी मानता है? तो भाई लेखक के अनुसार जिस व्यवस्था में संपूर्ण मानव जाति के स्थान पे अकेले मानव पर विचार किया जाए, पूरे मानव यानी कि संपूर्ण सृष्टि की बात हो रही है यहाँ पे, सभी मानव की बात हो रही है, उसको छोड़कर अकेले मानव पर विचार किया जाए, अर्थात केवल एक ही मनुष्य के विकास पर बल दिया जाए, वो व्यवस्था अधूरी व्यवस्था कहलाती है। यहाँ पर पूरी मानव जाति की बात हो रही है और अगर आप किसी पूरी मानव जाति को हटाकर किसी एक व्यक्ति के विकास में अगर आप जो है उस पर विचार करते हो तो भैया वो व्यवस्था अधूरी कहलाती है। आगे बढ़े, चलो। भारतीय संस्कृति का आधार क्या है? तो भारतीय संस्कृति का महत्वपूर्ण आधार एकात्म मानव है और भारत की संपूर्ण सृष्टि में एकत्व दृष्टिगत है और इसीलिए हमें एकात्म मानवता के आधार पर जीवन में विकास करना होगा। क्लियर है? समष्टि व पूर्ण शब्दों के यहाँ पर विलोम शब्द लिखने हैं। समष्टि यानी कि व्यष्टि और पूर्ण यानी कि अपूर्ण। पूर्ण यानी पूरा, अपूर्ण यानी कि अधूरा। क्लियर है? चलो अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो अगला प्रश्न है भाई, भारत के अधिकांश राजनीतिक दल दल पाश्चात्य विचारों की को लेकर ही चलते हैं और वे किसी न किसी राजनीतिक विचारधारा से संबद्ध एवं यहाँ के दलों की अनुकूल अनुकृति मात्र यानी कि नकल जिसको बोलते हैं। वे भारत की मनीषा और को मनीषी को पूर्ण नहीं कर सकते और न चौराहे पर खड़े विश्व मानव का मार्गदर्शन कर सकते हैं। भारतीय संस्कृति के प्रति निष्ठा लेकर चलने वाले भी कुछ राजनीतिक दल हैं, किंतु वे भारतीय संस्कृति की सनातनता को उसकी गतिहीनता समझते हैं, गतिहीनता समझ बैठे हैं और इसीलिए बीते युग की रूढ़ियों अथवा यथास्थिति का समर्थन करते हैं और संस्कृति के क्रांतिकारी तत्व की ओर उनकी दृष्टि नहीं जाती। उपर्युक्त गद्यांश को पढ़कर इनके प्रश्नों के उत्तर देने। किन प्रश्नों के? इन प्रश्नों के। तो पहला प्रश्न यहाँ पर है, भारतीय राजनीतिक दलों के विषय में लेखक के क्या विचार हैं? भारत में अनेक बहुत सारे राजनीतिक दल हैं। क्लियर है? तो इन राजनीतिक दलों के विषय में लेखक के अपने क्या विचार हैं? तो लेखक भारतीय राजनीतिक दलों के विषय में विचार व्यक्त करते हुए कहता है, क्या कहता है कि भारत के अधिकतर राजनीतिक दल पश्चिमी देशों के विचारों से प्रभावित होकर उन्हें ही आधार मानकर चल रहे हैं। यानी कि जो पाश्चात्य संस्कृति है, पाश्चात्य जो दल हैं, क्लियर? उनको आधार मानकर और वो हिंदुस्तान के अंदर भी उन्हीं की नीतियों पे चल रहे हैं, यानी कि ये नकल ही तो ही एक तरह की, और भारतीय दल पश्चिम के राजनीतिक दलों की नकल मात्र है, जैसे कि मैंने बताया अभी। लेखक के अनुसार भारतीय राजनीतिक दल विकासशील भारत का मार्गदर्शन क्यों नहीं कर सकते? लेखक क्या कह रहा है, ध्यान से समझना, प्रश्न का उत्तर देने देना है हमें। तो भारत के अधिकांश राजनीतिक दल विकासशील भारत या मार्गदर्शन नहीं कर सकते, क्योंकि वे पाश्चात्य विचारों का ही अनुसरण करते हैं। वे भारतीय संस्कृति के प्रति निष्ठा का दिखावा मात्र करते हैं, केवल और केवल, है ना, भारतीय संस्कृति के प्रति मात्र दिखावा करते हैं, ढोंग करते हैं। लेकिन जो राजनीतिक ताना बाना है उनका किस भूमि पर, किस संस्कृति, पाश्चात्य संस्कृति, क्लियर है, उसी पर, उसी बेस पर जो है टिका हुआ है। अब पुरानी रूढ़ियों का समर्थन करने वाले दलों के विषय में लेखक क्या कहता है? तो पुरानी रूढ़ियों का समर्थन करने वाले कुछ राजनीतिक दल भारतीय संस्कृति की प्राचीनता और गौरव को विकास के मार्ग की रुकावट समझकर पुरानी रूढ़ियों का समर्थन करते हैं और भारतीय संस्कृति के क्रांतिकारी तत्वों की ओर इनकी दृष्टि ही नहीं जाती। इतिहास भरा पड़ा है हमारी संस्कृति और सभ्यता के गुणगान से, लेकिन वो विकास में इन सब चीज़ों को क्या बाधक मानते हैं। क्लियर हो गया? चलो जी, अगला है प्रस्तुत गद्यांश में लेखक का उद्देश्य स्पष्ट करना है। तो इस गद्यांश में है ना, अधिकतर राजनीतिक दलों को पाश्चात्य विचारधाराओं से संचालित होने तथा राजनीतिक दलों की भारतीय संस्कृति के प्रति संकीर्ण मानसिकता का को यहाँ पर प्रकट करना ही लेखक का मुख्य उद्देश्य है। अगला प्रश्न है कि राजनीतिक व अनुकृति शब्दों में क्रमशः प्रत्यय तथा उपसर्ग छांट कर लिखना है। क्लियर है? चलो, तो राजनीतिक तिक एक आया है तो एक क्या है? ये प्रत्यय है। अनुकृति, अनु क्या है? अनु उपसर्ग है। क्लियर है? उपसर्ग शब्द के पहले लगता है और प्रत्यय बाद में लगता है, ये भी ध्यान रखना। जब हम ग्रामर पढ़ाएंगे तो हम इसको अच्छे से कवर करेंगे। चलो अगला प्रश्न है भाई, आज के अनेक आर्थिक और सामाजिक विधानों की हम जांच करें तो पता चलेगा कि वे हमारी सांस्कृतिक चेतना के क्षीण होने के कारण युगानुकूल परिवर्तन और परिवर्धन की कमी से बनी हुई रूढ़ियों परिकियों के साथ संघर्ष की परिस्थिति से उत्पन्न मांग को पूरा करने के लिए अपनाए गए उपाय तथा परकियों द्वारा थोपी गई या उनकी अनुकरण कर स्वीकार की गई व्यवस्थाएं मात्र हैं। भारतीय संस्कृति के नाम पर उन्हें जिंदा रखा जा सकता है। गद्यांश पढ़ लिया, आप उपर्युक्त गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो पहला प्रश्न है कि प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से लिया गया है तथा इसके लेखक कौन है। तो प्रस्तुत गद्यांश प्रगति के मानदंड नामक पाठ से लिया गया है और इसके लेखक पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी। ये आप तभी लिख पाओगे जब आपने पाठ सही से पढ़ा होगा। लेखक के अनुसार भारतीय सांस्कृतिक चेतना के कमजोर होने का मुख्य कारण क्या है? मुख्य कारण बताना है आपको। उत्तर में लिखना है, लेखक के अनुसार भारतीय सांस्कृतिक चेतना के कमजोर होने का मुख्य कारण युग के अनुकूल परिवर्तन न करने, पुरानी प्रथाओं रूढ़ियों की को अधिक महत्व देना ही है। क्लियर हो गया? यहाँ तक समझ में आ गया? लेखक के अनुसार भारतीय सांस्कृतिक चेतना के कमजोर होने का जो मुख्य कारण है, है ना, तो युग के अनुकूल परिवर्तन न करके पुरानी प्रथाओं रूढ़ियों को अधिक महत्व देना, यानी कि हमारी जो संस्कृति है, हमारी जो आ, जो हमारे आ, हमारी संस्कृति के जो मूल भाव हैं उनको क्या करना है, उनको ज़्यादा भाव ना देकर जो पाश्चात्य संस्कृति है उसको ज़्यादा बढ़ावा देना ही हमारी सांस्कृतिक चेतना के कमजोर होने का मुख्य कारण है। ठीक है, चलो अगला है, युगानुरूप परिवर्तन एवं विकास नहीं होने का मुख्य कारण क्या है? तो युगानुरूप परिवर्तन एवं विकास नहीं होने का मुख्य कारण हमारी प्राचीन रूढ़ियाँ, परंपराएं, कुप्रथाएं, जिन्हें समकालीन समय में मनुष्य की आवश्यकताओं से अधिक महत्व देने के कारण हमारी प्रगति रुक गई है। हमारी प्रगति में सबसे ज़्यादा बाधक क्या है? प्राचीन जो रूढ़ी रूढ़िवादी परंपराएं हैं, जो कुप्रथाएं हैं, वो मनुष्य के विकास में बाधक सिद्ध हुई हैं। मनुष्य के विकास में ये बाधक सिद्ध हुई हैं। क्लियर हो गया? हम इसीलिए आज और देशों से कहीं पीछे हैं। क्लियर है? आज भी हमारे समाज के अंदर जब कोई व्यक्ति बीमार हो जाता है तो वो डॉक्टर के पास ना जाकर किसके पास जाता है? ओझा और तांत्रिकों के पास, बाबाओं के पास जाता है। आज भी आप देख रहे हो, हालांकि इसको अदरवाइज लेना, इसको अदरवाइज मत लेना, कहने का मतलब ये है कि आज भी आपने देखा होगा कि आ, लोग सत्संग के नाम पर, लोग पता नहीं अलग-अलग उसके नाम पर आपने देखा होगा, है ना, कि यहाँ पर कितनी सारी भीड़ इकट्ठी हो जाती है और बाद में पता चलता है वो बाबा फर्जी है, फ्रॉड है। कई सारे बाबा तो आजकल जेल में भी है। क्लियर है ना बात समझ? किसके देश में? भारत जैसे देश में। क्लियर? तो यही क्या है, यही आज हमारी प्रगति में सबसे बड़ा बाधक है। चलो अगला प्रश्न है, वो प्रश्न है, भारतीय नीतियां एवं सिद्धांत किस प्रकार विदेशियों की नकल मात्र बनकर रह गए हैं? तो उत्तर में लिखना है, भारतीय नीतियां एवं सिद्धांत विदेशियों की नकल मात्र बनकर रह गए हैं क्योंकि विदेशियों के साथ होने वाले संघर्ष तथा उन परिस्थितियों से उत्पन्न मांग को पूरा करने के लिए अपनाए गए तरीके या तो विदेशियों द्वारा जबरदस्ती थोपे गए थे या स्वयं हमने उनकी नकल करके नीतियों एवं सिद्धांत निर्मित कर लिए थे। क्लियर? हमारा कल्चर अलग है, उनका कल्चर अलग है, हमारी संस्कृति अलग है, उनकी संस्कृति अलग है। क्लियर है? हम अपनी संस्कृति को बढ़ाएं, हम अपनी परंपराओं को बढ़ाएं। क्लियर है? इसी में हमारा विकास है, हमारी मानव जाति का विकास है और हमारे देश का विकास। चलो अगला है परिस्थिति व सांस्कृतिक शब्दों में क्रमशः उपसर्ग और प्रत्यय छांट कर लिखना है। परिस्थिति, परि क्या है इसके अंदर? उपसर्ग है। परि क्या है? उपसर्ग है। सांस्कृतिक एक क्या है इसके अंदर? प्रत्यय है। क्लियर हो गया? यहां तक समझ में आ गए? चलो तो ये क्या है? ये हमारे कुछ प्रश्न और उत्तर थे। हमने क्या किया? हमने आ, लेखक का जीवन परिचय किया। इसी के साथ साथ जीवन परिचय में क्या आता है? जीवनी में जन्म का वर्ष, मृत्यु का वर्ष, शिक्षा, दीक्षा, माता का नाम, पिता का नाम, साहित्यिक योगदान, पुरस्कार, रचनाएं, कृतियाँ, ये सब जीवन परिचय में आता है। इसी के साथ पाठ का सार किया, क्योंकि पाठ के सार के माध्यम से हमें पता चलेगा कि भाई हमारी संस्कृति, हमारी जो सभ्यता है, संस्कृति है, है ना, तो जो आ, समाज है उसका परम दायित्व तो बताया गया है कि किस तरीके से अगर एक व्यक्ति अपना भरण पोषण नहीं करता तो उसकी जिम्मेदारी एक समाज को उठानी पड़ती है। क्लियर है? और गद्यांश के आधार पर हमने कुछ प्रश्न उत्तर किए। क्लियर? और इसी के साथ भाई आज का जो लेक्चर है, आज का जो अध्याय है, यहीं पर समाप्त होता है। मिलते हैं भाई अगले लेक्चर में एक नई एनर्जी के साथ और एक नए अध्याय के साथ। तब तक मुझे दो इजाज़त और आप बने रहो डाउटनट के साथ। नमस्कार, जय हिंद।